हेलो स्टूडेंट, एक बार स्वागत है आपका इस क्लास में, जिसमें आप पढ़ने वाले हैं क्लास 5 की वाटिका की वर्कबुक, अर्थात कक्षा 5 की हिंदी की वर्कबुक, जिसका चैप्टर पढ़ने वाले हैं आज 10। इसका नाम है चेतक की वीरता। मतलब विश्व प्रसिद्ध नाम है चेतक, जो कि महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक। तो आज ये कविता है चेतक की वीरता, यानी उसकी वीरता के बारे में आपको इस कविता में पढ़ने के लिए मिला होगा, जो आपने टेक्स्ट बुक की किताब से पढ़ी होगी। और यहाँ पर ये वर्क बुक है, तो इसमें कुछ क्वेश्चन उससे संबंधित आपसे पूछे जाएंगे। देखते हैं इसमें क्या है। पहला क्वेश्चन, ये महाराणा प्रताप है जो उसके घोड़े पर बैठे दिखाई दे रहे हैं, उनके घोड़े का नाम था चेतक। और ये पहला क्वेश्चन है कि पंक्तियों को पूरा करना है, तो पंक्तियों को पूरा अगर आपको कविता याद है तो आप वहाँ से इसको भर सकते हैं, और नहीं तो फिर आप किताब को देख के भरिएगा। तो देखिएगा क्या है, रण बीच और यहाँ लिखा हुआ है निराला था। तो बीच में आपको खाली जगह थी जो भरनी थी, जो हमने भर दी है। तो रणबीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। गिरता न कभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोड़ा था, वह दौड़ रहा अरे मस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था। जो तनिक हवा से बाग हिली लेकर सवार उड़ जाता था, राणा की पुतली फिरी नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था। जो कवि हैं जिन्होंने ये कविता को लिखा है, उन्होंने चेतक के बारे में बहुत सुंदर चित्रण किया है। ठीक, मतलब ये नहीं लगता था कि चेतक चल कहाँ रहा है, दुश्मन के सिर पर भाग रहा है कि आसमान में भाग रहा है। युद्ध में आप जहाँ देखो वहाँ घोड़ा ही उनका नज़र आता था। ऐसा इस कविता में चेतक की वीरता का चित्रण किया गया है। देखते हैं आगे क्या है इसमें। नीचे दिए गए शब्दों का अर्थ सरल भाषा में लिखना है। पाला का मतलब होता है आपका किसी से सामना हो जाना। एक दूसरा पाला होता है जो जाड़ों में पड़ा करता, वो अलग चीज़ है पाला। लेकिन यहाँ आप लिखेंगे कि आज आपका फलाने से पाला पड़ गया तो सामना हो जाना। पुतली का मतलब होता नज़र, मतलब राणा ये कहा गया राणा की पुतली फिरी नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था। इसका मतलब है कि राणा जिधर मुड़ना चाहते थे उधर नज़र ही करते थे, उससे पहले घोड़ा उधर मुड़ जाता था। भयानक का मतलब होता डरावना, और भाला का मतलब होता बर्छा, नेजा, भाला, एक लाठी जिसमें आगे का हिस्सा कोई मेटल यानी कोई धातु नुकीली लगी हुई हो तो भाला बन जाता है। और यहाँ पर क्वेश्चन थर्ड में प्रश्नों के उत्तर हमें लिखने हैं कि राणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था, तो आप लिखेंगे चेतक। हवा के हिलने पर चेतक कैसी प्रतिक्रिया देता था? चेतक बहुत तेज दौड़ता था। और चेतक किस प्रकार अपना कौशल दिखलाता था? चालों में और दौड़ में। हम्म, चालों में भालों में ऐसा उसने करतब दिखलाया था। और आप अपने तरफ से भी बढ़ा चढ़ा के इसके जवाब को लिख सकते हैं।
और है कि चेतक के किस रूप को देख करके बैरी समाज रह गया दंग। ठीक है, तो चेतक को हवा से भी दुश्मन में, हवा से भी तेज दुश्मनों में दौड़ता देख करके दुश्मन दंग रह गए थे। हवा से भी तेज लिखेंगे, थोड़ा यहाँ पर छूट गया, हवा से भी तेज दुश्मनों में दौड़ता देख करके बैरी समाज रह गया दंग। और इसके जो लेखक हैं वो हैं श्याम नारायण पांडे। और नेक्स्ट है, निम्नलिखित पंक्तियों का भाव स्पष्ट करना है। गिरता न कभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोड़ा था, अर्थात ऐसा था कि महाराणा प्रताप को कभी भी अपने घोड़े को मारना नहीं पड़ता था। वह दौड़ रहा अर मस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था। अर मस्तक मतलब अर मीन्स होता दुश्मन, ये दुश्मन के मस्तक पर दौड़ रहा यानी दुश्मनों के ऊपर दौड़ रहा था या आसमान में दौड़ रहा था, दुश्मन का सिर पर या आसमान में। बढ़ते नद सा वह लहर गया, फिर गया गया वह ठहर गया। नद में सोती नदी, बढ़ती हुई नदी की तरह, जैसे नदी बहुत ही सी बाढ़ आती है वैसे वह लहर रहा था उस युद्ध मैदान में, और बाद में फिर वह ठहर गया, रुक गया। विकराल वज्र में बादल सा अर की सेना पर कहर गया। एक भयानक औजार की तरह दुश्मनों की सेना पर वह टूट पड़ा। तो इन पंक्तियों का इस प्रकार से आप भाव लिख सकते हैं, यानी अर्थ लिख सकते हैं, भावार्थ लिख सकते हैं। और नेक्स्ट है इनके पर्यायवाची लिख, जैसे हवा पवन है, वायु है, समीर है, ये हवा के तीन पर्यायवाची लिखने थे। जैसे इन्होंने घोड़ा के घोटक, अश्व, तुरंग लिखे हैं। नदी सरिता, तटनी, वाहिनी, ये नदी के पर्यायवाची है। बादल का होता जलद, मेघ और जलधर, ये बादल के पर्यायवाची होते हैं। और हर, अमरीश, कमलापति और विष्णु, ये हर के पर्यायवाची। और बैरी का मतलब होता दुश्मन, अर दुश्मन और शत्रु, तो ये पर्यायवाची लिख सकते हैं। और यहाँ पर जैसे घोड़ा घोड़ी है तो इसी प्रकार से आपको आपको इसमें स्त्रीलिंग पुल्लिंग दो दो शब्द मिलेंगे। जैसे हमने लिखा यहाँ से चूहा, ये लिखा बैल और गाय, तो आपको मिल जाएगा, देखो ये गाय है और ये देखो बैल है, तो यहाँ हमने लिखा हुआ है। इसी प्रकार से कुत्ता कुतिया ये लिखा हुआ है, और चूहा चूहिया ये लिखा हुआ है, ऊँट और ऊँटनी ये ये लिखा हुआ है यहाँ पर। इसी प्रकार से घोड़ा और घोड़ी भी कहीं पर लिखा होगा, ये घोड़ी लिखी हुई है और ये घोड़ा लिखा हुआ है, जो कि यहाँ पर लिखा है, ये इसको करके दिखाया उन्होंने, घोड़ी और घोड़ा ये किया हुआ था। हाथी और हाथिन, हाथी और हथनी, ये लिखा हाथी और हथनी। इसी प्रकार से मोर और मोर और ये मोरनी। तो इसमें पशु पक्षियों के नाम हैं, मतलब जो स्त्रीलिंग पुल्लिंग है दोनों ही साथ साथ लिखने हैं इस बॉक्स से ढूंढ ढूंढ करके।
और अगला क्वेश्चन तुकांत शब्दों से संबंधित, जैसे हवा का दवा लिखा गया है, लहर का ठहर लिखा गया है, बाघ का नांग लिखा है, भाला का नाला लिखा है, टापों का टापों लिखा है, समाज, नमाज, रंग और दंग। और यहाँ पर ऑर्डर में नहीं लिखा था शब्दों को, आपको मतलब अर्थपूर्ण वाक्य बनाना, शब्द सब आपको दिए थे। तो राणा प्रताप का कोड़ा था, अगर आप ध्यान से इसको पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा राणा प्रताप का कोड़ा था। और यहाँ से मिलेगा चेतक बन गया निराला था। और यहाँ से मिलेगा घोड़ा चेतक, घोड़ा चेतक बहुत बहादुर था, ठीक। और यहाँ से मिलेगा महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था। और ये स्त्रीलिंग बनाने जैसे गिरता का गिरती हो जाएगा, उड़ा का उड़ी, गया का गई और दौड़ा का दौड़ी। सरल है कुछ सवाल, खुद भी कर सकते हैं। और यहाँ लिखा हुआ महाराणा प्रताप किस वंश से संबंधित थे, तो महाराणा प्रताप का जो वंश था वो सिसोदिया वंश था। सिसोदिया वंश यानी क्षत्रियों में ठाकुरों में जो होते हैं वो उसमें ये एक सिसोदिया वंश भी है। अंतिम क्वेश्चन ये कि अपने पास के पुस्तकालय में जाकर के राणा प्रताप से संबंधित जानकारी प्राप्त करके उसको लिखिएगा। तो कुछ जानकारी हमने लिखी है और आप भी उनके बारे में जानकारी प्राप्त करके अलग से और भी लिख सकते हो। जैसे महाराणा प्रताप मतलब महाराणा प्रताप सिंह सिसोदिया नौ मई उन्नीस सौ पंद्रह सौ चालीस और उन्नीस जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे, ये इनकी जन्म तिथि है और ये पुण्यतिथि है, मतलब इनका यहाँ जन्म हुआ था, इस तारीख को उनकी डेथ हो गई थी। उदयपुर मेवाड़ में सिसोदिया राजवंश के राजा थे। उनका नाम इतिहास में वीरता, शौर्य, त्याग, पराक्रम और दृढ़ प्रण के लिए अमर है। उन्होंने मुगल साम्राज्य, मुगल बादशाह अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी और कई सालों तक संघर्ष किया। अंततः अकबर राणा प्रताप को अधीन करने में असफल रहा। मतलब जो अकबर था वो राणा प्रताप को अपने अधीन किसी भी सूरत से नहीं कर पाया, उसने सभी तरीके अपनाए। तो ये थी चेतक वीरता नामक चैप्टर टेन, इसकी एक्सरसाइज हमने आपको करवाई। आशा करता हूँ समझी होगी। इस क्लास में इतना ही। That's all.